Hey guys, welcome to agriculture IQ. Agriculture IQ में आपका स्वागत है। तो गाइस, अब तक तो आपने न्यूज़ देख ली होगी कि यहाँ पर जो लोकस्ट का जो इम्पैक्ट है इंडिया में बहुत घातक हो रहा है यहाँ पर। अब पूरी बात करेंगे यहाँ पर कि लोकस्ट होते क्या हैं, कितने टाइप्स के होते हैं, मैं यहाँ पर किस लोकस्ट की बात कर रहा हूँ और जो इन्वेजन हुआ है किस लोकस्ट का है, तो बहुत कुछ जानने को आपको वीडियो में मिलेगा। सो बिफोर I begin मैं चाहता हूँ आप ये वीडियो देखें। तो गाइज, अब तक तो आपने वीडियो देख ली होगी। तो दिस इज़ क्वाइट हॉरिफाइंग। ये कोई यहाँ पर साई फाई का यहाँ पर मूवी का क्लिप नहीं है, ये यहाँ पर एक्चुअल यहाँ पर ये टिड्डे हैं, लोकस्ट हैं। ये बहुत सारे लोकस्ट यहाँ पर बिल्कुल तादाद में यहाँ पर उड़ रहे हैं, माइल्स टू माइल, और यहाँ पर अब ये इंडिया में आ चुके हैं। सो गाइस, यहाँ पर आप agriculture I Q official Telegram channel में मेरे को फॉलो कर सकते हैं, जिसमें कि आपको हर पीडीएफ और वीडियो का नोटिफिकेशन बहुत ही जल्दी आपको मिलता है। तो join the Telegram channel today. तो अब बात करते हैं कि desertlocust होते क्या हैं। तो desertlocust थोड़े डिफरेंट है यहाँ पर ग्रास होपर से। ग्रास होपर सिंपली आप टिड्डे बोल सकते हैं। तो ये लार्जर स्पीसीज है ग्रास होपर की, जो कि लगभग यहाँ पर स्वाम्स में रहते हैं, यानी कि ये भीड़ में रहते हैं, ये झुंड में रहते हैं और उन्हें हम बोलते हैं लोकस्ट। ये यहाँ पर जो ऑर्डर है इनका वो है ऑर्थोप्टेरा और फैमिली है इसकी एक्रिडी, जो एंटोमोलॉजी से बिलोंग करते हैं, जिन्होंने मास्टर किया है उनको बहुत अच्छे से पता होगा कि desertlocust बहुत ही घातक लोकस्ट है पूरे लोकस्ट सीरीज में। तो जनरली यहाँ पर चार टाइप के लोकस्ट होते हैं, desertlocust, Bombay locust, migratory locust और यहाँ पर ट्री लोकस्ट। तो यहाँ पर जो ये तीन है ये यही मेन है और यही जनरली यहाँ पर इंडिया में होते हैं, desertlocust, बॉम्बे लोकस्ट और माइग्रेटरी लोकस्ट। मैं आपको यहाँ पर पिक्चर दिखा देता हूँ। तो ये यहाँ पर desertlocust है और ये यहाँ पर माइग्रेटरी लोकस्ट और ये यहाँ पर बॉम्बे लोकस्ट और ये यहाँ पर ट्री लोकस्ट। तो इनका जो इन्वेजन है ये बाकी तीन का इतना ज़्यादा घातक नहीं है, पर ये जो desertlocust है वो अकेला यहाँ पर तीनों पे भारी है। तो अब बात करते हैं यहाँ पर कि यहाँ पर बहुत से आर्टिकल यहाँ पर लिखे जा रहे हैं यहाँ पर डेजर्ट LOCUST के बारे में। एक आर्टिकल आज ही का है टाइम्स ऑफ इंडिया का यहाँ पर। तो टाइम्स ऑफ इंडिया ने यहाँ पर आर्टिकल लिखा है कि locust swarm headed to Delhi. तो दिल्ली यूपी तक, जयपुर तक तो आ ही गए हैं, तो दिल्ली यूपी तक आ गए हैं। अगर जो विंड है, विंड की स्पीड और डायरेक्शन सही रही तो यहाँ पर अब तक जब तक मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ तो यहाँ पर दिल्ली तक ये आ गए होंगे। और आप देख सकते हैं ये ट्वेंटी सेवन ट्वेंटी ट्वेंटी का ये आर्टिकल है। तो बहुत से आर्टिकल लिख रहे हैं यहाँ पर टाइम्स ऑफ इंडिया का जो कटआउट है वो मैं यहाँ पे लेकर आया हूँ। पर बात यह है कि हम इसको इतना सीरियसली क्यों ले रहे हैं? डेजर्ट LOCUST ही तो है, इंसेक्ट है, चले जाएगा धीरे धीरे। पर नहीं, ये डेजर्ट LOCUST बहुत ख़तरनाक है यहाँ पर। और यहाँ पर देखिए हॉरिफाइंग यहाँ पर पिक्चर्स आई है। ये यहाँ पर जयपुर की पिक्चर है, यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर पूरा यहाँ पर जो आसमान है, पूरा एटमॉस्फेयर यहाँ पर देखिए LOCUST से भरा है। तो यही यहाँ पर ये बात नहीं है कि ये LOCUST यहाँ पर बिल्कुल एनवायरनमेंट में है, इससे बहुत सारी चीज़ें हैं वो मैं आपको आगे बताऊंगा। ये यहाँ पर एक और पिक्चर है, यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर जो टेरेस है, ये देखिए दीवार में कितने सारे आप देख सकते हैं यहाँ पर इनकी पॉपुलेशन कितनी सारी है यहाँ पर डेजर्ट LOCUST की, क्योंकि ये रिप्रोड्यूस बहुत ज़्यादा करते हैं। ये ब्रीडिंग ग्राउंड जो इनका है वो हम आगे बताएंगे। तो ब्रीडिंग ग्राउंड में लगभग बहुत से लगभग लाखों लाखों यहाँ पर एग्स रहते हैं और ये यहाँ पर बहुत ही जल्दी यहाँ पर इनका जो निम्फ वगैरह है वो आ जाते हैं, निकल जाते हैं और ये बिल्कुल फिर स्वाम में रह जाते हैं। अब हम बात करेंगे यहाँ पर कि डेजर्ट LOCUST जो है वो लगभग कितने फेज़ में रहते हैं। जनरली ये दो फेज़ में रहते हैं, एक सॉलिटरी एक ग्रेगेरियस। ये ग्रेगेरियस ही है जो, जो स्वाम यहाँ पर रहते हैं, ये झुंड में रहते हैं। जो सॉलिटरी वाले वो अक्सर कम देखे जाते हैं, सॉलिटरी फेज़। तो ये डिफरेंट, इन दोनों का बेसिक डिफरेंस ये है कि ये डिपेंड करता है निम्स में, जो इनकी साइकिल में जो निम्स होते हैं वो डिपेंड करता है कि ग्रेगेरियस फेज के जो हैं वो निम्फ होते हैं वो येलो और पिंक होते हैं, जिसमें कि ब्लैक मार्किंग होती है, ब्लैक मार्किंग उनकी बॉडी में होती है। और सॉलिटरी हॉपर जो होते हैं उनकी जो मार्किंग है, जो कलर वेरिएशन है वो सराउंडिंग के ऊपर जनरली डिपेंड होता है। ये इनमें मेन डिफरेंस होता है सॉलिटरी और ग्रेगेरियस फेज में। नेक्स्ट है यहाँ पर इनका जोग्राफिकल रीजन। तो गाइज यहाँ पर आप देख सकते हैं मैप। तो जोग्राफिकल रीजन में अगर मैं बताऊँ तो यहाँ पर ये अफ्रीका से और यहाँ पर यूरोप से, यहाँ पर जो इराक और स्पेन वगैरह है, यहाँ से होते हुए बलूचिस्तान और पाकिस्तान और इंडिया में यहाँ पर एंटर करते हैं। तो जनरली ये यहाँ पर मैप है, इससे आपको थोड़ा आइडिया होगा। तो ये जो गाइज अभी जो आ रहे हैं वो जनरली ईरान, बलूचिस्तान और पाकिस्तान से होकर यहाँ पर इंडिया में आ रहे हैं, राजस्थान के थ्रू एंटर कर रहे हैं। और ये जनरली यहाँ पर राजस्थान और यहाँ पर हरियाणा, गुजरात में ही लगभग रहते थे, पर ये थोड़ा अनयूजुअल स्वाम्स हैं जो कि लगभग यहाँ पर यूपी और यहाँ पर दिल्ली जो कैपिटल है हमारी और जयपुर में भी अब आ गया है।
अब देखते हैं यहाँ पर जो माइग्रेशन है इनका, ये कैसे होता है। तो माइग्रेशन जनरली डिपेंड होता है यहाँ पर रेनफॉल को, क्योंकि जो ये यहाँ पर जनरली जो ले करते हैं एग, जो फीमेल होती है वो जनरली ले एग करती है सैंड में, और इसको थोड़ा मॉइस्चर चाहिए रहता है यहाँ पर रिप्रोड्यूस करने के लिए। यहाँ पर जो एग लेइंग करते हैं उनको आने में तो यहाँ पर जनरली मॉइस्चर चाहिए होता है। और जो इंडिया में है वो जनरली यहाँ पर दो ब्रीडिंग सीज़न होते हैं, एक होता है समर सीज़न और ये मानसून ब्रीडिंग सीज़न जो कि अब आने वाला है। तो यहाँ पर जो कंट्री जिसमें रेनफॉल यहाँ पर विंटर में होती है, रेनफॉल जनरली विंटर में होती है और अर्ली स्प्रिंग में, जैसे कि ईरान, इराक, स्पेन वगैरह जो इलाके हैं और जो नॉर्थन या साउथर्न यहाँ पर अफ्रीका है, वहाँ पे जनरली ये यहाँ पर ब्रीडिंग ग्राउंड यहाँ पर हासिल करते हैं। नेक्स्ट यहाँ पर जो कंट्रीज़ जो कि जब ये इंडिया की बात हो रही है, जो कंट्रीज़ है रेनफॉल जहाँ पे समर में होती है जैसे कि अब होने वाली है, तो लोकस्ट जनरली यहाँ पर अकर होते हैं। और यहाँ पर जो कंट्रीज़ जो रेनफॉल विंटर में होती है तो वो इराक वगैरह में होने के बाद जब वो ब्रीडिंग हो जाती है, यहाँ पर ये दो होते हैं, दो टाइप में, दो टाइम में, जनवरी और अप्रैल में, तो ये अप्रैल वाले ही हैं जो कि अब इधर यहाँ पर जो वेस्टर्न ईस्टर्न की साइड है ये आ रहे हैं, यानी कि इंडिया पाकिस्तान की साइड अब माइग्रेट कर रहे हैं। तो माइग्रेशन में लगभग जनरली बहुत सारे होते हैं यहाँ पर। और जो माइग्रेशन ये देखा गया है कि अगर उनका स्थान यहाँ पर ईरान में है, ईरान में जनरली ओरिजिन हुए, तो इनको लगभग सिक्स थाउजेंड किलोमीटर तक यहाँ पर पाया गया है कि ये अपने जो, जो लोकल जो वो है यहाँ पर प्लेस, उससे लगभग सिक्स थाउजेंड किलोमीटर दूर जाके भी ये पाए गए हैं। तो ये बहुत ही एडवांस यहाँ पर लोकस्ट हैं। तो लोकस्ट की जो स्टेज है यहाँ पर वो जनरली लाइफ साइकिल में है, वो है एग स्टेज, हॉपर और यहाँ पर एडल्ट स्टेज। और यहाँ पर जो एक स्क्वायर किलोमीटर जो लोकस्ट स्वाम है, जो उनका झुंड है, वो लगभग thirty five thousand people guys, thirty five thousand people के बराबर एक दिन में खाना खा सकता है। एक दिन का खाना जो कि लगभग थर्टी फाइव थाउजेंड पीपल के बराबर है। तो इतना यहाँ पर आप देख सकते हैं इनकी जो सीरियसनेस है वो बहुत ही ज़्यादा खतरनाक है और बहुत ही ज़्यादा इनका इम्पैक्ट पड़ता है यहाँ पर सर्वाइवल में। अब हम देखते हैं यहाँ पर कि यहाँ पर इनका मैनेजमेंट, मैनेजमेंट क्या कर सकते हैं। तो जनरली मैनेज के लिए यहाँ पर आप देख सकते हैं, जैसे मैंने थंबनेल में भी डाला है कि यहाँ पर ये आदमी है तो इसको ये बुशेज है, ये बुश यहाँ पर होती है, यहाँ पर यहाँ पर एक बहुत बड़ा सा डंडा या बीटन होता है, उनको बीटन टू डेथ, यानी कि उनको जो फीमेल है, जो फीमेल ही एग प्रोड्यूस करती है, तो उनको मार दिया जाता है। या फिर जो रिप्रोडक्ट रिप्रोडक्टिव जो ब्रीडिंग स्वाम है यहाँ पर, जो जहाँ पर वो ब्रीडिंग करते हैं तो जनरली जैसे राजस्थान वगैरह के इलाके हैं जहाँ पर वो रिप्रोड्यूस करते हैं और जो ब्रीडिंग ग्राउंड है जनरली वहाँ पर ट्रैप लगाए जाते हैं ताकि वो जो ब्रीडिंग ग्राउंड जैसी वो एग ले करे तो वहाँ पर धंस जाए और वो बिल्कुल किल हो जाए। या फिर आप ऐसा कर सकते हैं कि यहाँ पर बिल्कुल कि फायर कर सकते हैं, जो उनका स्वाम है पूरी आग लगा सकते हैं आप फायर स्कॉर्चिंग, तो उस तरीके से भी आप इसका मैनेज कर सकते हैं। पर जनरली ये बहुत ही कम इफेक्टिव है और इनका कुछ असर है क्योंकि नहीं होता, क्योंकि पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा है, तो थोड़ी सी अगर पॉपुलेशन भी आप मार दोगे तो बहुत सारी जो बची है वो आपका जो वेजिटेबल है, जो बिल्कुल ग्रासलैंड वगैरह है, वो सारा समाप्त कर देगी। दूसरी बात ये है गाइज कि यहाँ पर जो ट्रेन है, ट्रेन में जो पटरियाँ हैं तो वहाँ पर desertlocust बहुत सारे होते हैं और जो ट्रेन के नीचे आने के कारण जो उनका जो बॉडी का फ्लूइड है उसकी वजह से यहाँ पर जो स्लिपरी हो जाती है ट्रेन, उसे यहाँ पर जो यहाँ पर जेपोडाइज कर सकता है यहाँ पर ट्रेन की सिचुएशन को, यानी कि कोई हादसा हो सकता है, तो उसका भी खतरा यहाँ पर आया है। तो जनरली आप देखते हैं यहाँ पर कि पाकिस्तान और इंडिया यहाँ पर इसके जो कोलैब करते हैं, कोलैबोरेशन करते हैं इसके लिए, और जो लोकस्ट ऑर्गेनाइजेशन है वो इसका कैसे यहाँ पर निरोध करती है। तो thanks for listening and have a great day.